नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। सुबह चाय की जगह ये पी लो, 300 बीमारियां आपके शरीर की होंगी ठीक, वात पित्त और कफ दोष दूर हो जाएंगे। और दोस्तों, हमारे शरीर में जो भी बीमारी होगी उन सब का कहीं ना कहीं कारण वात पित्त और कफ होता है। लेकिन आज की इस वीडियो में जो नुस्खा हम आपको बनाकर दिखाएंगे, ये नुस्खा इन तीनों ही दोष को सही करने का काम करता है। और जब ये तीनों दोष सही हो जाएंगे तो आपके शरीर की 300 बीमारियां अपने आप ही ठीक हो जाएंगी। दोस्तों, इस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपने डाइबिटीज को कंट्रोल में कर सकते हैं और डाइबिटीज की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन से भी बचे रह सकते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपने खून को साफ कर सकते हैं, खून को पतला कर सकते हैं, जिससे कि एक तो आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा और दूसरा आपका कोलेस्ट्रोल बिल्कुल सही बना रहेगा। और जब आपको कोलेस्ट्रोल की कोई समस्या नहीं होगी तब आपको heart attack, हार्ट ब्लॉकेज जैसी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ेगा, यानी आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। दोस्तों, ये नुस्खा आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करता है। दोस्तों, बहुत कम नुस्खे ऐसे होते हैं जिनको डाइबिटीज वाले ले सकते हैं, पहली बात तो ये। और बहुत कम नुस्खे ऐसे होते हैं जो डाइबिटीज के साथ साथ दिल की बीमारियों, ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियों का भी इलाज करते हैं। और ये चमत्कारी नुस्खा ऐसा ही है जो आपके पूरे शरीर की हेल्थ को सुधारने में आपकी मदद करता है, आपको पेट के रोगों से बचा कर रखता है, क्योंकि आपके पाचन को मजबूत करता है, कब्ज, गैस और एसिडिटी का इलाज करता है, खून की एसिडिटी को दूर करता है, जोड़ों घुटनों के दर्द का कारगर इलाज है, आपके हर तरह के दर्द को दूर करने का काम करता है, आपके शरीर की हड्डियों को भी मजबूत बनाने का काम करता है। दोस्तों, आपके मोटापे को कंट्रोल करने में भी ये नुस्खा बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि इस नुस्खे को लेने से आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, जिससे कि आपके पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाएगी। इतना चमत्कारी है नुस्खा। और दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको महज दो सामग्रियों की आवश्यकता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इस नुस्खे को बनाने की विधि के बारे में। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक गिलास पानी लेकर किसी बर्तन में डालकर आग पर उबलने के लिए रखना है। दोस्तों, अब आपने क्या करना है, अर्जुन की छाल लेनी है और अर्जुन की छाल के एक से दो टुकड़े के लेकर उनको अच्छी तरह से धोकर साफ करके इस पानी में डाल देना है। दोस्तों, अर्जुन की छाल हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। दिल की बीमारियों के लिए अर्जुन की छाल को घर का डॉक्टर माना जाता है। जो बड़ी से बड़ी दवाइयां काम नहीं करती वो अर्जुन की छाल कर देती है, दिल की बीमारियों के लिए खासकर। और जो आप एलोपैथी दवाइयां खाते हैं उनमें भी अर्जुन की छाल का मिश्रण ही आपको, वही अर्क आपको दिया जाता है खून को पतला करने के लिए, दिल की बीमारियों के लिए, ब्लॉकेज को खोलने के लिए आदि। अब दोस्तों आपने इसमें डालनी है, दूसरी डालनी है एक चुटकी दालचीनी का पाउडर। अब इसको भी आपने डाल देना है और इस पानी को उबलने देना है। दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपने एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक कप ना रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह गया तब आप इसको आग से नीचे उतार लो और इसको छान लीजिए। दोस्तों आप इसमें अपने स्वाद के लिए शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको डाइबिटीज की बीमारी है तब आपने बिना शहद प्लेन ही इसका सेवन करना है। और दोस्तों आप इसका सेवन कीजिए कुछ दिन लगातार और फिर देखिए आपका शरीर कैसे निरोगी बनना शुरू हो जाएगा। आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ेगी, दिल की बीमारियों का कारगर इलाज हो जाएगा, आपका खून बिल्कुल साफ होगा, आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आ जाएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाइए और इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और अपने शरीर को निरोगी बना दीजिए। इन डॉक्टर से हमेशा बचे रहिए। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।